Welcome back students to my channel. I am Neha Singh और आपका स्वागत है मेरे channel study with Neha Singh में। और आज का हमारा टॉपिक रहेगा consumersequilibrium को ही आज हम लास्ट इसका पार्ट करेंगे और इसको यहाँ पर आज हम ख़त्म करेंगे। और इसी के साथ में हमारा आज micro economics का जो सिलेबस है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद फिर हम नया सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा budget line, जो कि मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था मेरी लास्ट वीडियो में। उसमें मैंने एक हल्का सा इंट्रोडक्शन लिया था budget line, बजट सेट और कंज्यूमर बजट का। तो अगर आपने वो नहीं देखी है तो वो प्लीज़ देखिए, तभी आपको आज की वीडियो जो है वो समझ में आएगी, क्योंकि वो उसी की कंटिन्यूएशन में है। तो आज में हम पढ़ेंगे budget line का डिटेल्ड थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन यहाँ पर देखेंगे कि अगर budget line शिफ्ट होती है तो उसका क्या-क्या फ़र्क रहता है, वो किन रीजंस की वजह से शिफ्ट होती है और उसका क्या रिएक्शन होता है budget line के ग्राफ में, वो आज हम समझेंगे। तो मेरी वीडियो में एंड तक बने रहें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो उसको प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक हल्का सा रिवीजन कर लेते हैं। budget line क्या होता है, हमने जाना था। budget line होता है जो हमारे जो डिफरेंट कॉम्बिनेशंस हैं according to the income of the consumer कि वो कितना खर्च कर सकता है किन्हीं दो प्रोडक्ट्स पर, तो उसके हम जो क्वांटिटी उसकी गुड ए और गुड बी की जो क्वांटिटी हम चेंज करते हैं, बट वो हम उसी कॉम्बिनेशन में चेंज करेंगे कि वो इक्वल्स टू जाके जो इसकी इनकम है कंज्यूमर की उसके बराबर बैठे। ये हमने लास्ट वीडियो में समझ लिया था। तो उसी जो बजट सेट है, यानी बजट सेट की जितने भी कॉम्बिनेशंस जो बेस्ट कॉम्बिनेशंस बनेंगे वो पूरे बजट सेट को उठा के हम अगर ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में दिखा देते हैं उसको हम बोलते हैं budget line. तो ये हो गया एक इसका हल्का सा रिवीजन। और हमने ये जाना था कि budget line क्यों वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस को टच कर सकती है, इसीलिए टच करती है क्योंकि इसमें हमारे पास ऑप्शन अवेलेबल होता है कि हम किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम में हम जैसे हमने पहले कहीं भी कर सकते हैं कि गुड ए की हम एक भी क्वांटिटी हम कंज्यूम ना करें, सारा पैसा जो है हम अपना गुड बी की कंजम्पशन में ही खर्च करें। तो अब वो क्योंकि गुड ए का कंजम्पशन कहीं ना कहीं ज़ीरो हो रहा है तो इसीलिए वो एक्स एक्सिस को टच, वाई को टच करेगा। और कहीं ना कहीं किसी ना किसी कॉम्बिनेशन में हम ये भी करेंगे कि बी जो हमारा जो गुड है उसकी भी हम कंज्यूम ज़ीरो क्वांटिटी करेंगे, तो इस वजह से वो एक्स एक्सिस को टच करेगा। जैसे कि indifference curve में हमने जाना था कि वो किसी भी एक्स या वाई एक्सिस को टच नहीं करता है, क्यों? क्योंकि उसमें हम कहीं, हम जो दो कमोडिटीज़ हैं उनका कुछ ना कुछ क्वांटिटी हम कंज्यूम कर रहे थे अपने सेटिस्फैक्शन के लिए। यहाँ पर ऐसा नहीं होता है। यहाँ पर हम किसी पॉइंट ऑफ टाइम में किसी भी ऐसे सेट में हम कर सकते हैं कि उस किसी एक प्रोडक्ट का हम क्वांटिटी हम बिल्कुल भी कंज्यूम ना करें।
तो ये वाले पॉइंट्स तो वो थे जो बजट सेट एकदम एग्जैक्ट, जैसे फॉर एग्जांपल हमने लिया था कि रुपीज़ ट्वेंटी अगर इनकम है कंज्यूमर की, तो जो रुपीज़ ट्वेंटी के हिसाब से जो एग्जैक्टली हमारा सेट बैठ रहा है कि हाँ इस वाले सेट पर जहाँ जहाँ ये पॉइंट्स लगाए हैं इन कॉम्बिनेशंस पे हमारे रुपीज़ ट्वेंटी एग्जैक्टली खर्च होते हैं उन दो प्रोडक्ट्स पे। और ये वाला जो पूरा अंदर का एरिया होता है वो विद इन हमारे बजट के आता है, मतलब ट्वेंटी रुपीज़ से कम खर्च जो हमारा हो रहा है, मतलब जो हमारे बजट में हमारे खर्च करने के हिसाब से है वो ये वाला इस वाले एरिया में कहीं भी कोई भी सेट हम क्रिएट करेंगे तो वो हमारा हो जाएगा कि हाँ हम ये इतना जो इस सेट के हम जो प्रोडक्ट है, इस सेट के जो आ, इस सेट का जो कॉम्बिनेशन है हम उस पर खर्च कर सकते हैं। और ये वाला जो इसके बाहर अगर कोई पॉइंट या कोई कॉम्बिनेशन क्रिएट होता है तो वो अनअचीवेबल हो जाता है हमारे लिए, मतलब हम वहाँ पर हम कोई भी वो सेट को हम अचीव ही नहीं कर सकते क्योंकि वो हमारे बजट के बाहर आ जाता है। अब जो हमारा budget line है वो शिफ्ट होता है सिर्फ दो कारणों की वजह से, एक तो प्राइस और एक मनी। अगर किसी प्रोडक्ट की प्राइस कम या ज़्यादा होगी तो वो चेंज हो जाएगा, और अगर हमारा बजट यानी हमारा खर्च करने का जो परचेजिंग पावर जो है हमारी वो कम या ज़्यादा होती है तब हमारा budget line शिफ्ट करता है। तो पहले हम केसेस देख लेते हैं जहाँ पर एक तरफ प्राइस तो बढ़ रही है और एक तरफ प्राइस जो है वो घट रही है। तो यहाँ पर पहले वाले केस में हम देख लेते हैं जहाँ पर हमारे प्रोडक्ट्स की जो commodity है, अब यहाँ पे मैंने दो commodity, एक आइसक्रीम और एक चॉकलेट ले लिया है। तो दो commodity है, इनकी क्या है जो प्राइस है वो बढ़ रही है। अगर प्राइस बढ़ेगी तो हमारा बजट कम हो जाएगा क्योंकि हमारे पास तो बीस रुपए ही थे। अब अगर किसी भी प्रोडक्ट की प्राइस बढ़ जाती है तो हम तो बीस रुपए ही खर्च कर पाएंगे ना, तो हम वो उसकी क्वांटिटी कम कर देंगे उसकी खरीदने की, तो हमारा बजट वो हो जाएगा कम। तो इसमें क्या आ जाएगा कि बजट और प्राइस का इन्वर्स रिलेशनशिप होता है। अगर प्राइस बढ़ेगा किसी भी प्रोडक्ट का या दोनों प्रोडक्ट का तो हमारी जो बजट है, हमारी जो खर्च करने की जो पावर है, जो परचेजिंग पावर है वो कम हो जाएगी। तो जो अग, हमारा हमने ये जाना है कि अगर किसी कोई भी ग्राफ हमारा डिक्रीज होता है या उसमें कम होता है तो वो लेफ्ट इस तरफ की तरफ आ जाएगा, ठीक है। तो ये आ जाएगा हमारा budget line जो है वो डिक्रीज हो गई है। तो ये ए थी तो यहाँ पर हम ए डैश लिख लेंगे, तो वो शिफ्ट होके ए डैश पे डिक्रीज होके हमारी budget line आ जाएगी। इसी तरीके से अब सेकंड केस देख लेते हैं। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, प्राइस जो है हमारा कम हो रहा है। अगर प्राइस हमारा कम हो रहा है तो हमारा यानी बजट जो है, हमारी जो खर्च करने की जो पावर है वो बढ़ जाएगी। तो ये हमारा शिफ्ट हो जाएगा राइट की साइड में, तो ये आ गया ए डैश ए डैश, ठीक है।
तो ये हो गया हमारा कि बजट अगर प्राइस अगर डिक्रीज हो रहा है तो हमारा budget increase हो जाएगा। कैसे? क्योंकि हमारा जो पहले जो तीन रुपए में मिल रहा था, या सपोज हमारा जो पाँच रुपए में मिल रहा था, वही चीज़ तीन रुपए में हो जाएगी, तो अब हम उसकी ज़्यादा क्वांटिटी खरीद पाएंगे। तो ऑब्वियस है, तो जैसे हमारा प्राइस कम होगा बजट हमारा बढ़ जाएगा। अब प्राइस से जो इफेक्ट होता है वो हमने देख लिया। अब दूसरा वाला मनी का इफेक्ट हम देख लेते हैं। अब यहाँ पर मनी एक में हमने बढ़ा दिया और एक में मनी हमने कम कर दिया, तो मनी अगर हमारा बढ़ेगा तो ऑब्वियस है हमारी परचेजिंग पावर बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि हमारा जो बीस रुपए में हम जो खर्च कर रहे थे वही चीज़ हम इंक्रीज होके पच्चीस रुपए हम खर्च कर पाएंगे, तो हमारी budget line जो है वो इंक्रीज हो जाएगी। तो वो यहाँ से ए से ए डैश पे आ जाएगी। तो क्या हो जाएगा कि जो हमारी मनी अगर इंक्रीज होती है तो हमारा बजट यानी हमारी परचेजिंग पावर भी जो है वो इंक्रीज हो जाती है। ठीक है, तो पॉजिटिव रिलेशनशिप है तो इंक्रीज हो जाएगा। अब यहाँ पर अगेन अगर हमारी मनी कम हो रहा है, सपोज हमारा बीस रुपए था खर्च करने का पावर, अब वो बीस से पंद्रह हो गया, तो हमारा ऑब्वियसली budget line भी हमारा घट जाएगा। जो हम पहले क्वांटिटी खरीद पा रहे थे वो हम अब क्वांटिटी नहीं खरीद पाएंगे, तो वो अब ए से ए डैश पे नीचे की तरफ आ जाएगा, तो हमारा बजट भी मनी के साथ में घट जाएगा। सिंपल। अब फटाफट से और जो केसेस हैं वो देख लेते हैं। हमने ये जाना कि प्राइस बढ़ रहे हैं commodity के, लेकिन अगर ऐसा कोई केस आ जाए कि किसी में सिर्फ एक ही प्रोडक्ट का जो है वो प्राइस बढ़ रहा है, जैसे हमने दो प्रोडक्ट लेके चल रहे थे आइसक्रीम और चॉकलेट, तो अगर एक केस में सिर्फ हमारे जो आइसक्रीम है उसी का प्राइस और उसी का प्राइस बढ़ भी रहा है और घट भी रहा है, तो फिर क्या इफेक्ट होगा। लेकिन जो चॉकलेट का प्राइस है यहाँ पे हम उसको कॉन्स्टेंट लेके चलेंगे। ठीक है, तो सिर्फ आइसक्रीम का ही देखेंगे कि अगर उसका प्राइस बढ़े तो क्या इफेक्ट होगा और कम होता है तो क्या इफेक्ट होगा। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं कि जो आइसक्रीम का प्राइस है वो यहाँ पर बढ़ जाता है। अगर आइसक्रीम का प्राइस यहाँ पे बढ़ जाता है तो इसका मतलब जो हम उसकी क्वांटिटी जो पहले परचेज कर पा रहे थे, सपोज हम उसकी फोर क्वांटिटी परचेज कर रहे थे, तो वो अब हम परचेज नहीं कर पाएंगे, हम उसकी कम क्वांटिटी खरीद पाएंगे। तो अगेन जो यहाँ पर बैठ आ रहा था हमारा आइसक्रीम इधर है, तो आइसक्रीम वाली साइड पे क्या हो जाएगा, यहाँ से हम उसकी कम क्वांटिटी खरीद पाएंगे, तो जो हमारा budget line है वो इस तरीके से आएगा। क्योंकि चॉकलेट तो हमारा कांस्टेंट है, तो चॉकलेट की तो हम वही सेम ही खरीद पा रहे हैं क्वांटिटी, लेकिन जो लेकिन जो हमारी आइसक्रीम की क्वांटिटी है वो हम कम खरीद पाएंगे, तो वो आ जाएगा हमारा इस तरीके से ग्राफ। ठीक है, अगर अभी इसी जगह हो जाता है कि हमारी आइसक्रीम की जो है वो प्राइस घट जाती है, आइसक्रीम की प्राइस जो है वो यहाँ पर कम हो जाती है, तो अगेन यही हो जाएगा कि अगर प्राइस हमारी कम हो जाती है तो हम ज़्यादा उसकी क्वांटिटी खरीद पाएंगे। पहले फोर थी तो अब हम फाइव या सिक्स क्वांटिटीज़ उसकी खरीद पाएंगे, तो ये तो हमारा कांस्टेंट ही रह जाएगा और ये हमारा हमारी जो इसकी परचेजिंग जो क्वांटिटी है वो बढ़ जाएगी, तो ग्राफ कुछ इस तरीके से आ जाएगा। स्टूडेंट्स यहाँ पे थोड़ा सा आप स्केल यूज़ करके बनाइएगा ग्राफ, क्योंकि economics में ग्राफ के ही मार्क्स होते हैं, सारा खेल ही ग्राफ का होता है। तो थोड़ा ढंग से लेबलिंग करके, मैंने आपको पहले भी बताया है कि ग्राफ में आपको बहुत ही अच्छी तरीके से लेबल करके, अच्छी तरीके से आपको बहुत ही साफ सुथरा आपको दिखाना है, तो बहुत ही प्रॉपर ग्राफ बनाना, ठीक है। तो हमारी जो आइसक्रीम की जो यहाँ से ए से ए डैश हो जाएगी, जो आइसक्रीम की जो हमारी क्वांटिटी है खरीदने की वो यहाँ पर बढ़ जाएगी। अब हम दूसरा केस देख लेते हैं जहाँ पे चॉकलेट की प्राइस जो है वो इंक्रीज और डिक्रीज हो रही है। अब देख लेते हैं चॉकलेट के प्राइस इंक्रीज और डिक्रीज का इफेक्ट। अब यहाँ पर हमारा जो चॉकलेट है उसका प्राइस जो है वो बढ़ जा रहा है, तो सपोज ये थी हमारी budget line, ठीक है। तो अब हमारा चॉकलेट का प्राइस बढ़ रहा है, तो यानी इसकी क्वांटिटी हम कम कर देंगे खरीदना, तो वो या और हमारा आइसक्रीम तो कांस्टेंट ही रह जाएगा, तो ये इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। तो हमारी जो क्वांटिटी अब, अब हम जो चॉकलेट की खरीद पाएंगे वो हम कम खरीदेंगे, तो वो इस ये ग्राफ यहाँ से यहाँ शिफ्ट हो जाएगा सिर्फ चॉकलेट की तरफ से, और आइसक्रीम का कांस्टेंट रह जाएगा। और इसमें, इस वाले केस में जहाँ पर अब चॉकलेट की प्राइस जो है वो हो रही है कम, तो यानी अब हम चॉकलेट जो है उसकी क्वांटिटी ज़्यादा खरीद पाएंगे, सिंपल, तो वो आ जाएगा हमारा ऐसे बढ़ के, ठीक है। तो ये आ जाएगा ए डैश, सिंपल है, बहुत ही सिंपल सा लॉजिक यहाँ पर लग रहा है। अगर प्राइस कम हो रहा है तो हम ज़्यादा खरीद पा रहे हैं, प्राइस बढ़ जा रहा है तो हम क्वांटिटी उसकी कम खरीद पा रहे हैं। बहुत ही बेसिक सा लॉजिक है यहाँ पर, आपको ज़्यादा कुछ एज सच इसमें आ, समझने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। हाँ, बस ये है कि जो इसका ग्राफ है वो आपको बहुत प्रॉपरली, आपको बहुत अच्छी तरीके से लेबलिंग करके आपको दिखाना है। स्टूडेंट्स, budget line के एक्सप्लेनेशन में यही था। अब आप बहुत अच्छी तरीके से budget line अपने एग्जामिनर को समझा पाएंगे। budget line में आपको सिर्फ यही करना है, budget line के बारे में समझाएंगे, उसका टेबल और उसका ग्राफ बताएंगे जो कि हमने लास्ट वीडियो में देख लिया था। और उसके बाद जो इसके शिफ्ट्स हैं जो प्राइस और मनी के इंक्रीज डिक्रीज होने से होते हैं और किसी एक, एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट के प्राइस इंक्रीज या डिक्रीज होने की वजह से जो budget line जो, जो इफेक्ट होते हैं वो आप इजीली दिखा पाएंगे। बस हाँ, यही आपको ध्यान रखना है कि आप ग्राफ्स बहुत प्रॉपर तरीके से आप इसमें शो करें। तो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो को हम यहीं एंड करेंगे और मेरी वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए थैंक यू सो मच। आज की वीडियो की ऐसा कोई क्विक समरी नहीं है क्योंकि आज हमने सिर्फ budget line और उसके शिफ्ट्स, उसके रीजंस के बारे में यहाँ पर डिस्कस किया था। consumersequilibrium यूनिट में ये वाला जो टॉपिक आज हमने डिस्कस किया है budget line का, वो शॉर्ट नोट्स में अच्छे चांसेस होते हैं एग्जाम्स में इसके आने के, इसलिए इसकी एक सेपरेट वीडियो बनानी मैंने ज़रूरी समझी। तो आई होप स्टूडेंट्स आपको आज का टॉपिक जो है वो समझ में आ गया होगा और, और भी मेरी आपने वीडियोस देखी होगी तो आपको इससे micro economics को जानने में और उससे फेमिलियर होने में हेल्पफुल आपको ज़रूर हुआ होगा। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, कोई सजेशन है तो, और सब्सक्राइब तो ज़रूर करें और मेरे इस जर्नी में मेरे वीडियो को जल्दी से जल्दी ग्रो करने में मेरा साथ भी दें। Thank you.